नमस्ताइब दोस्ताइब स्वागत टूडवाइस में हम जियोग्राफी देख रहे थे जियोग्राफी में लास्ट टॉपिक हुआ था वह था आपका पवन से संबंदी तो नेक्स्ट में जो हम देखेंगे वह है लोकल पवन लोकल बिंड इससे पहले जो मैं आपको बताया इसस्ताइ पवन जो पर्माने चलते हैं लोकल बिंड इस के बारे में हमको पढ़ना है यह होते हैं लोकल बिन का करन क्या है बोलेगे वायुदाव हुआ दापमान कि ब्वायुदाव थापमान में जो अंतर है कि अंतर होत आस्थानिस्तर पे हो चाहिँ अधर बाईव्दाव दाज मान में लोकल ले बर पे जो लूप रहे लोकल लेभरल होता यां क्वाईवान को परभावित करती है तो लुकल में जलवाईव को परभावित करती है लिखना है कि वायूद आप तापमान में अंटर के कांट जो अस्थान पर चलने वाली पवने हैं वह से इस्थान पवन कहते हैं कम शेत्र फाल को प्रभाविट करती है अब देखते हैं कुछ है क्लासिटिकेसा है इसकरिये सफसे पहले इस समीर के मतलब है पर्यवाची पाढ़ेगे चांव है टो क्ंट्र परवत समीर시죠 हर्eg मेर antipa Wallace bene है अच्ट से प्रॉप से पहले तो आपको यह याद करना होगा तो इस्वास शमीर इसल प्रॉकल स duration अने भाले सम समेब से शा क्या उस दिखे हो इस अकृकल सле पवने है लोकल विंडर अब एक बड़ा डाइग्राम से दोनों को देख लेते हम तेक्टन को कि देगे अब से पैने कि में आज सक्वान के समुद्री समीर और स्थाल्व समिर बेखे लेकि कि देखो अब मुद्री समीर स्थाल्व समीर यह कोई समुंद्र है माली जी तो आ रहे हैं यह समुंद्र है और यह क्या है आपका लेंड है तो भूमी है और यह समुंद्र अब दीन के समय है क्या कर देंगे दे दीन के समय क्या होता है जो गर्मी रहती है वो कहां पर अधिक रहती है तो गर्मी रहती है भूमी पर जिसूर की करन रहती हो भूमी पर पढ़ती है साथ साथ से लेकिन भूमी क्या दिल डिकति अर्फार भूमी पहले गरम हो जाएगा किसी की तुला में को लेंगे में जो है पहले गरम होता है कंच है गउसे हैं अब जो भूमी गरम होगा तो भूमी से लगने वाले निघ्ञ, HI – और मों जाएगा तो जो बायू गर्म होगे ऊपर उठे ली और वहां पर बायू दाव क्या हो जाएगा गो जाएगा इस किसे एक बार सेखों को देखें डेम के समय भूमी जो है तिफ़ गति से गरम हो जाती है समुद्र कि तुणना हमें भूमी तिफ़ गति से गरम हो गई यह दियाग्राम खुला हुआ मैं देखें तो भूमी गरम होई वह से लगने वाली बायू गरम हो गई उपर उड़ जाएगी तो वहां पर कम बायूदाब का छेदर बनेगा पूरे इलाक्षे में कम बायूदाब का छेदर बनेगा रिजल्ट है अधीक बायूदाब समुंत् इसे करेजिए एरो पनी साहं देके इरो तो पवन क्या है पवन कर तकर कि शड़िया रहा है समुंदर से चल रहा है इस्थाल की ओर का बोलने है आपको समुंदर से इस्थाल की ओर चल रहा है तो समुंद्र से इसकर क्यों चलने के काण क्या हो जाता है इसे समुंद्री समीर पहते हैं अब अगर यहां दिन नहों रात हो जाए तो इस सेक्षिन को चालू कर रहा हूं है अगर यहां पर दिन के जगा राज कर दिया जाए तो एक सोटा सा डाइग्राम दे दिए यहां कर दिया जाए माल देते हैं यह समुंद्र है और यह भूमी है अब रात हो गया तो रात पर क्या रहेगा समुंद्र गरम रहते हैं और यह ठंडी हो जाएगी पूरा भूमि धंडी हो जाएगी फुरी भूमि धंडी होने करण वायू-दाथ कहां पर पर अधिक रहेगा सबाद्र होहन दार हो जा easier तो समुमदर दीन हो जा रहें दिन में तो condition यह है कि आपका समुंद्र से चले भूमी के और रात में क्या चलेगी तो भूमी से समुंद्र के और चलेए उल्टा हो जा रहा है और इस कारण से तो तापमान और दाप के करण और इन दोनों के बीच का relation क्या है यह नुनों एक दुसरे के उल्टा होते हैं तो इस तरीके से अब रात में समुंद्र के और चलेगी क्या कि आँध में क्या राएद qs का से और हेसे दिखाएंगे आप कि यह वाला है जो और इसे हवाई दिखाएंगे तो यह हो जाएगा आपका इस्थाल और इस्थाल से चल्दी हमाय की साइड समुद्र की और समुद्र आईए पूरा तो यह से करके डाइग्राम आपको सोब करना होगा इस्था समेब और समुद्री समेबगा परवत से आ रही है है घाटी से आ रही है तो इस नाम रखना जाता है तो समुद्र पवन तो इस्थाल पवन कर लाईगी कर दो यहां पर देखना है परवत समीर और दूजरे हिस्ते में हमको देखना है घाटी समीर दो सेक्टेंट किस्ते कर लिए परवत से आने वाला किस तरीते से रहता है यह घाटी है तेरे आंसे परवत पिश्टार्टी और यह क्या है अब कर देखना है तो बोरा परवत से आने वाली दीन के समय क्या होता है यहां पर वायूगरम होती है दीन के समय घाटी ताफा न देखोगा दिन के समय तो यह पूरा का पूरा हिंस्ता क्या है यह घाटी है और यह जो उंचा उठा वाला वाग है यह है परवत अब घाटी डिजिए अगर परवत है घाट क्या है एक उपर भग दिखाई देगा तो परवत के पात के पात के परवत पूरा हिंस्ता घाटी है यह जीड़े दिरे उपर चड़ती है तो दिन के समय जो भाईव घाटी के रहती है तो यहां यहां पर इंटर्कनेक्शन कर लिएगा घाटी समीर कर दीजी इसे और इसे परवत समीर कर दीए तो घाटी से चाव रही है पवन घाटी से किस दिशा में चाव दीए तो परवत क्यों चाव दीए कारण क्या है ताफ़ान अधिक हो गया बायुगरम होके उपर उठेगी और थीर दीरे परवतों के साथ में चाव दिया तो घाटी समीर के देरेक्टन दें लुटा होता है रात्री में यहां की जो भी पयद्य रहती है चारों साइट ठंडी हो जाती है है तो आतमे रात में क्या लिक्रेंगे जो परवत का हिस्था है यह आला पुगर्ड़डा का थं होने के कान भाली हो जाती है जो आगा है कि अग। करती है जा घाटी समीर में जो यह बाईव गरम होके ऊपर उपर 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 उखती है और उपर जाने कवाद भी ठंडी हो जाती है और ठंडी ओने के कि हर से जो बायु परवतों के साथ दिरुर दिर उपर चंडी है। है कि यहां पे घाटी थी दिर परोज में क्टाप उपर चल रहे Lah A तो आपको जाएगे ठंडी होगी ठंडी होने के वाद बर्शा करती है जो पश्चिम घाट है परवत है इस है परवत है हमारे गुंजिटें टडबे पस्चिम टडबे घात है यहां से संव्ण यूद्र से आ लिए पवन अब इस परवत के सहाड़े दीरे-दीर उपर चड़ी जैसे मेरा यह माल लिए हच्छेदी ओंगली है कोई परवत आ लिए तो सीधी खाड़ी मतलब यह सीधी दिखाई दे लिए परवत है जिस्टे कोई पवने टकरांके क्या करेगी दीरे-दीरे उपर क्यों रूठी है और बादल फड़ गया है तो क्लाउंड प्रस्ट हो जाते हैं और घाटी में दीरे-दीरे देखिए कि तर इस उतर हो रहे है और दूसरे साइड में क्या चाह रहे हैं तो पूरा इसलिए कभी भी घाटी में खेती नहीं होता है वलकि परवतों के भी धाल नहीं होता है कि कृठी नहीं होता है प्रवतों नहीं होता है । तो यह हो गए आपके घाटी समीफ और प्रवस्वंजित देखें कुछ पवनों का नाम और छेट जो लोकल पवन है लोकल पवने जो चव भी है कुछ पवन को कभी कभी बहुत इंपोर्टेंट रहता है में चींग करने की आधा में और आपको नाम भी याद होने चाहिए पुछ सहारे का तो नहीं लेकिन कुछ के नाम आपको जबने जाध होने चाहिए पहले नम्बर के दिखिये सबसे पहले नाम है से रखो और प्रेव को पवन और रिचेट करिए सारम सब्सक्राइब ठीक एक रब बाइग्रा में सहारा मरुस्टाव का बना रोने हैं आपके थामने यह पूरा इलाका क्या है सहारा मरुस्टाव है सहारा मरुस्टाव की दो महत्पून्ट पवन का नाम है एक है सिरप्पू पवन है दूसरा है हरम ठट इसे उतने हरम एक का डारेक्शन ऐसे पूरा भूमत शागर है और दूसरे का डारेक्शन है जिसा देखेगा पवन का एक दिन्मी की खारी है तो यह जो है आपका डारेक्शन इस दिसा में जाने वाला पवन है शिरक को पवन सहारा मरुस्टाव में चलते हैं भूमत शागर की उचल रहें की साइट चले हैं बोलेंगे भूमत शागर है परहा दुचक परफए गर्म रोशीं भाष्श हर भूमत शागर की रहें टूर्म और पर दूसरा दूसरा नाम है डॉक्टर हवाय कहते हैं कि दॉक्टर हव दो हवार तो ऐसे हो गई तिरक्को और हरम तर्म दोनों चब गए सहरा मरुष्थर में एक और देख लिए सहरा मरुष्थर में यहां पर मिलेगा लिबिया यहां चलेंगे आपका गिबली यहां पर नाम है गिबली पर लिए लुट करते चलिए पर नाम कहां चल रहें गिबली लिबिया यह भी कहां पर अफ्रीका में है को नहीं यहां पर किजिप दिखे गई यह मिस्र यहां पर चल रहें खंसीन होटल मिलाके सहाराम और उस्तल वाले इलाके में चार हवाएं हैं कोंड कोंसी हवाएं हैं सिरत्पो अरंटन गिबली और वाएं हम तीन कहां चल रहे हैं मिस्र में चल रहे हैं गरम पर नहीं है कि एक बाद खरी से नाम में इलान कर लिजी आप कि अगर अगर नहीं पर नाम है जीबली पर नाम है जाना चाहरा है लिबिया खंसीन तो यह चल रहे हैं आपके मित्र में तो चल रहे हैं तो कौन का नाम होगा यह आपके नेक्ष्ट में देखिया फिर से और कौन कौन सी पवने कहा कहा चाहँ जाओ भी हैं और देखिया कौन कौन सी कौने कहा चाहँ जाओ दी हैं बोलिंग मिश्ट्र मिश्ट्रल क्या है फ्रांस में चलती है फ्रांस में चलने वाली अबने हैं मिश्ट्रल इसी तरीके से चलेगी आपकी क्या चलेगी लू भारत में फिर चलेंगे बिल्यार्ड ये चलेंगे युएस और कनाड़ा अंतार्टिका में फिल्जर्ड युएस कनाड़ा अंतार्टिका में चलेंगे ब्रिक फिल्डर तहां चलेगा ब्रिक फिल्डर बोलेंगे आश्ट्रेलिया में इसके वाल सांता आना सांता आना बहुत इंपोर्डेंट है यह कहां चलता है कैलिफॉनिया अमेरिका के युएस के कैलिफॉनिया इस प्रांड में पहले तु नाम मिलान कर लिए कौन कौन सी पवने कहां कहां चाहँ रही है मिश्टर प्रांस में लू भारत में डिल्याड युएस कनाड़ा अंटार्टिका में थंडी पवने वुए तु आमेरिका में चलती युए त्लिफॉनिया प्रांस में चलती है चिनूक चलती है यह भी अमेरिका में चलती है चीनुक कहाँ चव दिया है तो अमेरिका में चव दिया है नाम आपको याद करना ही वह हार कंडिशन पर जैसे भी करें कि चीनुक के बारे में पूछ लिए चीनुक चव दिया अमेरिका में में खाल रहीए यहेकर सब्सक्राइवटों में चल रही है घॉलंदी नंट करें पूर्ण परूर्ण चल रही दरें तो रूस में रूस का बड़ा भाग साइवेरिया के लाता है ठंडा और चल रही है बुरान जब्पी चलती है तो अपने साथ हीम के काड़ों को लाती है बरख लेके आती है पूरा इलाका ठंडा हो जाता है ताप मां बहुत प्रेप्ट करती से घिर्टा थी किसी तरीके से ब एक बूर कांच रही है जैंडेगे जाए अवर्स अब दोनों प्रांस में चलते हैं मेश्ट्रा और और बोरा चामुल यह चल रहे हैं इरान में कि इस तरीके से लोकल पवनों के काभी सारे नाम हैं इनको आपको बार बार करना पड़ेगा इसलिए चल रहे हैं तो सेम बोलेंगे वायूदाब में अंतर के कारत कि अधिक हो जाता है उसके बाद लुब करते हैं नाम है चलते हैं और कहां तक चलते हैं राजस्थान से लेकर भंगाली खाड़ी तक चलते हैं पाकिस्तान कई बड़ा इलाका लुप के चपट में रहता है तेमरीचर कितना बड़ जाता है तो 50 डिग्री तालीस लेके 50 डिग्री तक हो जाते हैं टेंबरेचर लोग के कारण बहुत लोगों को बहुत लोग को लोग की चपेड में आ जाते हैं तो इसी तरीके से या तो पवन सुस्क है या तो गरम है अब पुरातर इसको भी समझ लीजिए आप यह साथ नोट कर अब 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 तान ताना यूएस फिलिफोनिया और इससे पहले जो आपके सीरत्पू हरम टट खंसी म यहां पर क्या है पवन पवन का कुछ टाइप हो सकता है किस तरीके से हो सकते हैं गरम पवन हो और सुस्क पवन हो गरम है यह तो सुस्क है कंडी है कंडी पवन और सुस्क पवन फिर क्या है गरम है वह आद्र है कि गरम पवन क्या रहती है उसमें आधर्ता गरण करने की केपिसिटी अधिक रहती है अगर पवन गरम हो जाए तो यह वायू गरम हो रही है यह वायू गरम बायू है इसकी आधर्था गरहन करने की छम्ता बढ़ ज인가 मतलों अधीक जल इकत्पित करच ऑर अधर्था और स क्या कर सकता है और पर चलेंगे मरुस्थल में मरुस्थल में चलेंगे तो अपने साथ धूल यह सब लोग इलाते हैं अपने साथ परिवहन करते हैं धूल के कान बालू कंकड़ पत्र अपने साथ क्या करते हैं अगर मरुस्थल में चलने वाले जैसे आप थार मरुस्थल में चल जाएंगे तो गरम पबन यहां लेकिन गरम के साथा जैसे मानसुन इभ crappy गरम को Verme इकर मेहां जाइडी चले गी जाएडी पवन थंड़े जान चेत्र कोई से ठटर एंड़ा जाएड है थंदे लाकिम चलेगी से तिर्टे नहीमेर जिर्टेव वह नतांडिकर आपनल चलेगी कि एक सिजिनल मांसुन क्या होते हैं कि विशेश परकार का पावन है मांसुन तो मांसुन पावनों के बारे में नेक्ट क्लास में पढ़ेंगे फिलाल तो पावन का कुछ विशेशता है यजिसके बारे में अलग से पढ़ेंगे जो भारत मांसुन आता है जिस पे पूरा का पूरा अगरी कल्चेर डिपेंडे करता है मांसुन पावनों के दूब इसकी दीशा समय के साथ ही बदल जाती है रीतू में परिवत्र होने के कारण क्या है मांसुन की परवने भी बदल जाती है विशेस परकार का पावन हें वाई हुए नेश्ट चेप्टर में हम भी लेंगे पावन के साथ कों से पावन मानस्वित होने के साथ सब्सक्राइब बने रहे हैं फिर मिलेंगे नेश्ट क्लास में